यह कहानी एक दिव्यांग राजा की है। उसकी एक आंख नहीं थी और एक पैर नहीं था, लेकिन फिर भी राजा को इस बात का कोई मलाल नहीं था। उसके राज्य में कोई भी परेशानी या समस्या नहीं थी। सभी लोग उस राजा से बहुत खुश थे और ऊपर वाले का धन्यवाद करते थे। एक दिन राजा अपने महल के गलियारे में घूमते हुए अपने पूर्वजों की लगी तस्वीर को देख रहा था और सोच रहा था कि मेरे पिताजी इतने शूरवीर थे, उनके पिताजी इतने शूरवीर थे, हमें इतने शूरवीर खानदान में जन्म लेने का मौका मिला। राजा सभी चित्र को देखते हुए अंतिम चित्र तक पहुंचा और फिर उस खाली जगह को देखा तो वह चिंता में पड़ गया, क्योंकि उसे मालूम था कि अब यहाँ जो तस्वीर लगेगी वह उसी की लगेगी। राजा को इस बात की चिंता नहीं थी कि वह मर जाएगा, पर चिंता इस बात की थी कि वहां जो चित्र लगेगा वो कैसा होगा। वह सोचने लगा कि इस गलियारे में इतने शानदार चित्र लगे हैं, लेकिन मेरी एक आंख और एक पैर ना होने की वजह से मेरी ही तस्वीर सबसे खराब लगेगी और सबसे भद्दी दिखेगी। राजा ने सोचा कि मेरे मरने के बाद पता नहीं कैसा चित्र बनेगा, तो क्यों ना मैं अपने जीते जी ही एक शानदार चित्र बनवाऊं ताकि मुझे ये सुकून मिल जाए कि मेरी यहाँ अच्छी तस्वीर लगेगी। अब उस राज्य में ऐलान करवा दिया गया और सभी चित्रकारों को बुलाया गया और कहा गया कि जो भी चित्रकार राजा का शानदार चित्र बनाएगा उसे शानदार इनाम मिलेगा। अब सभी चित्रकारों को पता था कि अगर शानदार चित्र बनेगा तो शानदार इनाम तो मिलेगा, लेकिन जिस राजा का एक आंख नहीं है, एक पैर नहीं है, उसका एक सुंदर चित्र कैसे बनेगा। वे सब सोच रहे थे कि अगर सुंदर चित्र नहीं बना और राजा गुस्सा हो गया तो सजा मिलेगी, इसीलिए बड्डे बड्डे चित्रकार भी आगे नहीं आए। तभी उसमें से एक आदमी बोला, राजा साहब, मैं आपकी तस्वीर बनाना चाहता हूँ। अब सभी बड़े बड्डे चित्रकार हैरान हो गए कि ये आदमी क्या तस्वीर बनाएगा और अगर राजा को तस्वीर पसंद नहीं आई तो इसे सजा जरूर मिलेगी। राजा बोला, ठीक है, आप तस्वीर बना करके लाइए। अगले दिन वह आदमी तस्वीर बनाकर लाने वाला था। दरबार पूरी तरह से भर चुका था। लोग दूर दूर से ये देखने के लिए आए थे कि वह आदमी कैसी तस्वीर बनाकर लाएगा। वह व्यक्ति जब उस राजा की तस्वीर बनाकर लाया तो लोग आश्चर्यचकित रह गए। सब लोग जोर जोर से तालियां बजाने लगे। जब राजा ने उस चित्र को देखा तो वह खुश हो गया और बोला, वाह, इससे अच्छी तस्वीर तो इस पूरे गलियारे में नहीं है। राजा ने उस आदमी को बहुत सारा इनाम दिया। अब आप सोच रहे होंगे कि उस राजा की कैसी तस्वीर बनी होगी जिसकी एक आंख नहीं है और एक पैर नहीं है। उस तस्वीर में आदमी ने उस राजा को एक घोड़े पर सवार किया था।
एक साइड से उस राजा का एक पैर दिख रहा था और राजा तीरंदाजी करते हुए निशाना लगा रहा था। निशाना लगाते वक्त एक आंख बंद हो जाती है और उस लड्डे ने उस राजा की वही आंख बंद की थी जो राजा के पास नहीं थी। इस तरह से उस आदमी ने राजा को निशाना लगते हुए घोड़े के ऊपर सवार दिखाया, जिससे एक आंख बंद और एक ही पैर दिखाया और इतना शानदार चित्र बनाया था कि वह अब तक की सबसे सर्वश्रेष्ठ तस्वीर थी। उस व्यक्ति के सामने भी चुनौती थी, संकट था, लेकिन उसने सकारात्मक का साथ नहीं छोड़ा। जिंदगी में आप जिस भी मुकाम पर हो, जिस भी संकट में फंस जाए, जिस भी स्थिति में हो, अगर आपने सकारात्मक का साथ कभी नहीं छोड़ा तो यकीन मानिए आप उस संकट से बाहर निकल आएंगे। जिंदगी में उम्मीद का साथ मत छोड़िए, क्योंकि जिसने उम्मीद का साथ छोड़ दिया तो फिर जिंदगी उसका साथ छोड़ देती है। हर पल सकारात्मक रहिए, खुश रहिए, ऊपर वाले के आशीर्वाद के साथ और अपनों के प्यार के साथ। अपनी अच्छी और सच्ची मेहनत के साथ कुछ ऐसा कर दिखाओ कि दुनिया आपके जैसा बनना चाहे। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। पसंद आई हो तो लाइक भी करें। ऐसी ही और कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल के साथ आज ही जुड़े। धन्यवाद।